आदाब, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आज मैं जिस फिल्मी शख्सियत के बारे में बात करने जा रहा हूँ उनका नाम है विष्णुपंत गोविंद दामले। आप 1892 में पैदा हुए और 1945 में आप फौत हो गए। आपने <clears throat> स्टेज पेंटिंग का काम सीखा और आनंद राव पेंटर और बाबू राव पेंटर के कज़न थे आप, और उनके साथ मिलकर आपने महाराष्ट्र फिल्म कंपनी बनाई और आप as a decorator, designer, actor, cinematographer उसमें काम करते रहे। और इनके एक कोलीग थे फतेह लाल शेख, जिन्होंने दामले के साथ काम किया जब तक ये ज़िंदा रहे, और दोबारा इन दोनों ने मिलके बेशुमार साइलेंट मूवीज़ बनाई। और विष्णुपंत दामले मराठी फिल्म बनाते थे और महाराष्ट्र में काम करते थे, लेकिन इन्होंने महाराष्ट्र 1929 में छोड़ दिया और इन्होंने प्रभात फिल्म कंपनी ज्वाइन कर ली, जो कि शांताराम जिसके डायरेक्टर प्रोड्यूसर थे। शांताराम, फतेहलाल, केशव राव देबर, इन सारों ने मिलके एक खूबसूरत फिल्म कंपनी बनाई, प्रभात फिल्म कंपनी। और उसके बाद इन्होंने एक फिल्म बनाई जिसका नाम था संत तुकाराम। वो उस दौर की कामयाब फिल्मों में शामिल की जाती है। फिर आपने फिल्म बनाई अयोध्या राजा, जो कि प्रभात फिल्म ने बनाई। अब हम आते हैं उनकी, इन, इन दोनों ने, फतेहलाल और दामले ने मिलकर जो फिल्म बनाई और इन्होंने एक्टिंग भी की। उन फिल्म्स के नाम, सारी फिल्म्स के नाम मैं नहीं लूँगा, लेकिन चंद एक के नाम लेना ज़रूरी है। गोपाल कृष्णा 1929 में रिलीज़ हुई, खूनी खंजर 1930 में रिलीज़ हुई, रानी साहिबा जो 1930 में रिलीज़ हुई, चंद्रा सेना 1931 में रिलीज़ हुई। और चंद दामले साहब ने साउंड रिकॉर्डिंग भी की और जिन फिल्मों की साउंड रिकॉर्डिंग की उन फिल्मों के नाम ये हैं: अग्नि कनकन 1932 में रिलीज़ हुई, माया महाचिंद्रा 1932 में रिलीज़ हुई, सेरांद्री 1933 में रिलीज़ हुई, चंद्रा सेना 1935 में रिलीज़ हुई, धर्मात्मा 1935 में रिलीज़ हुई। और जो फिल्म जिन्होंने डायरेक्ट की दामले और फतेहलाल ने मिलके प्रभात कंपनी के बैनर के नीचे, उसमें संत संत तुकाराम 1936 में रिलीज़ हुई, राम शास्त्री 1944 में रिलीज़ हुई और संत सखू इनकी आखिरी फ़िल्म काउंट की जाती है और आप 1945 में फोत हो गए। और जिन फ़िल्मों में आपने एक्टिंग की उनमें महारथी करना है, गोपाल कृष्णा और खूनी खंजर। तो ये थी कहानी शांत दमले की विष्णुपंत दमले की। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत शुक्रिया।